नमस्कार मी संकेत आवटे तुम्स पुन्हाइक दा स्वागत करतो ये मराटी संकेत ये यूटूब चानेल वर अनि हो उडेजानियादी प्रीमियम सर्विसेस अपन सर्वान साथे ये प्रियोप कॉष्ट देना रहोत बर्याच प्रीमियम सर्विसेस अपले आहेत ती सर्विस गेने साथी एक कंडिशन आहे तुम्से डिमैट अकाउंट आपले आसाईला हुए जे उहां तुम्हीं हे डिमैट अकाउंट ओपन कराल दहात आरके परिंता आमी तुम्हाला ये प्रीमियम सर्विसेस देहला शुरुवात करना रहोत तो एकड़े तुम्हीं बहु सुद्धा शकता क्यों तो ओल्ड वीडियो सुद्धा बहु शकता तेची लिंक में डिस्क्रिप्शन माद ही देतो है इंटिग्रेटेड़ सप्लाई चेन सोलूशन है प्रोवाइड करता था सेकड़ लार्जेस डिस्ट्रिपूटर हे भारता ति लाहे त मगुष्चता भारताτε सर्वात मौथ्थेस दिस्ट्रिपूटर फाहे की जोन नमबर लाज सुद्धा प्रवाइड करता तेन चानचा बिजनिस डायवर्सीफाइड आै अगजै कती रिवेकी रिवेन डेते महतवाचि होकी। प्रोफीटेबल आसायला पाये जे, कंपनी जर लॉस मेकिंग आसेल तर तैचा मधे इन्वेस्ट करना, आत्ता तरी चांगली गोश्टन नसेल, क्यूँवां कंपनी वरते डिपेंड आसेला, ता मैक्सिमम मिज यहां कंपनी आमधे इन्वेस्ट करतो ती कंपनी प्रोफीटे लेला पायला में तो consistency अच्छा मदे आहे तुम्हीं एकड़े बगुशक्ता सतराला अठरा एकोनीस वीस अनि एक्वीस consistently हाश टॉक ग्रो होतो है तसाथ याचा रिवेन्यू सुद्धा ग्रो होतो है कि खूप महत्व अची गोश्ट है अता फक्त रिवेन्यू ग्रोथ होतो असा है का बिल्कुल नाही 2017 पासुन ते 2021 परेंता या लेवल ला तुम्हीं आसा बगुशक्ता इकड़े पहिली गोश्ट है सेल्स सेल्स जर आपन 2017 साली बगिटला तर 41,000 कोटी चा असपास याँचा सेल होता जो 2021 मदे 56,945 कोटी पहुचला अधर इंकम सुद्धा इंकम भगुशक्ता 2017 साली 41,156 कोटी रुपए होता है ते 2021 मदे 57,000 कोटी परेंत याँचा टोटल इंकम पहुचला है मग इकड़े टोटल एक्सपेंसेस तुम्हीं पहुचला इबिट पहुचला इबिट पन खुब चांगले प्रकारी ग्रोह होता है 1224 कोटी परेंत अनि सग्रयात महत्वाचे अनि शेवट ची गोश्टास ते नेट प्रोफिट काय सांगत 466 कोटी 2017 साली अपले पहला मेला होता है अनि 2021 मदे 706 कोटी परेंत अपले याँची ग्रोथ पहला मेलते जीकि नेट प्रोफिट मदे आहे इकड़े शेर होल्डिंग पैटन इंटरेस्टिंग पहला मेले फाइएची इंवेस्मेंट 41.22 टक्किया है डियाइच 15.93 मंजे जवल पास 16 टक्की एकड़े और 41 टक्की एकड़े इंवेस्मेंट पहला मेलते त्याच बरोबर 42.4 इंश्मेंट ही पब्लीक चीया है मंजे जवल पास 43 टक्के और 0.01 नहीं जसे तुम्ही बगितला सेल रिलाइंस मदे अंबानी आहेत अदानी ग्रूप मदे अदानी जाहेत तसे इकड़े तुम्हाला प्रमोटर पाहला मिलत नहीं जा प्रमाने ITC मदे तुम्ही पाहत असला ITC ही इंडिपेंडन्ट कंपनिया है और याचा मदे वेग वेग या बॉडिज आसता था या बॉडिज या कंपनियान ना रन करता था अगदी त्याच प्रमाने रिडिंग्टन ला सुद्धा एक असा कोनी ओनर नहीं क्यों वाँ प्रमोटर नहीं जो ही कंपनी सगली ओन करतो क्यों वाँ त्या कंपनी ला तो रन करतो असा काही यी नहीं कंसिस्टंसी याचा मदे पहायला मिलते जून दोन हजार वीस मदे 41.12 टक्के एकड़े याची इन्वेस्टमेंट होती याच प्रमाने डियाई याच ची सुद्धा इन्वेस्टमेंट आपन इकड़े बगुशक था दोन हजार वीस जून मदे 16.7 टक्के याची इन्वेस्टमेंट होती आणि जून दोन हजार एकविस मदे 15.39 मजे जवल पास ही पन 16 टक्के जिगड़े आपन महनुशक तो याचा मदे सुद्धा एक कंसिस्टंसी आ है याचा मदे कमी जासत खुब मोठा प्रमानात वेरियेशन इकड़े पाहला मिलत ना ही शवटी पॉइंट है तो पब्लिक होल्डिंग का यसांगत पब्लिक होल्डिंग जून दोन हजार वीस साली 42.17 टक्के होता आनि जून दोन हजार एकविस साली 42.17 टक्के जवरेंशी टक्के जवर्पास 9.22 टक्के श्टॉक पाहला मिलता इन शॉट तुम्ही आला मुचल फंड मनुशकता टाटा मुचल फंड कड़े आराउंड 1.17 टक्के जशेर सा है फॉरेंड पॉर्टफोलियो इन्वेस्टर्स कड़े 41.2 टक्के पाहला मिलता मक्ति वेग वेगड़े प्रकार चे फॉरेंड पॉर्टफोलियो इन्वेस्टर्स आस्तिल जी आपन FIIs बगितले होते तेच हे आहेत याचा मदे वेग वेगड़े इन्वेस्टर्स हेता ताता एकड़े तुम्ही बगुशक का फेडिलिट आसेल क्यूँवा फ्रैंक्लिन टेंबल्टन टासेल खुब चांगले चांगले वेलनोन रेपुटेड इन्वेस्टर्स क्यूँवा म्यूचल फंड कंपनीज इकड़े एमसीज इन्वेस्टेड आहेत खुब कमी रिस्क आपनी आला मानुशक्तो इकड़े ICCI Prudentials Company Limited 4.24 टके यांची इस्सेदार्य आहे जिकी इन्शूरंस कंपनी आहे आशा प्रकारी आचा शेल होल्डिंग पैटन आहे वेग वेगल्या, लोकान नी वेग वेगल्या, कंपनियान नी वेग वेगल्या इन्स्टिटुशन नी आचा मदे होल्डिंग अपला ठेव लेला है, इकड़े तुम्हीं बहुँशकता इन डिटेल, शंबर टके शेरोल्डिंग पैटन कशा प्रकारी आहे और कोना कोना चे इन्वेस्टमेंट आहे, क्लियरली एकड़े तुम्हाला पाहेला मेलेल, शेवटी प्रश्ण निर्मान होतो चार्ट, आता चार्ट काय सांगतो टेखनीकल अनालेसिस काय सांगतो हे थोड़सा आपन पाहना रहोत, इकड़े हाँ स्टॉक एका रेंज मदे मोमेंट करतो ता, ही रेंज तुम्हीं बहुँशकता, जवल पास 140 रुपया परेंत ते याची मोमेंट अपलेला पाहेला मेलाली होती, जेवँआ अहां स्टॉक नी ही लेवल ब्रेक के लिए होती, ही लेवल होती अराउंड 120 ते 140 रुपया जेवँआ ही लेवल ब्रेक के लिए ते हुआ आमी एकड़े इन्वेस्ट करायला शुरुवात के के लेली आहे, बरेक्टस इम्वेस्टर आमचे जे प्रीमियम सर्विसेश गेता ते सग्ले या लेरेंगी मदे इन्वेस्टेड आहे या रेंज सचा signific के लेली नौ के लेली अन्व ते पहिली इंवेस्टमेंट या लेवल ला जाली होती उन्ना अता अंदा जाला कि हाँ स्टॉक अजुन ग्रोह हूँ शोक तो यह चा मदे पोटेंशियल आहे जर तुम्हाला वाटता से लिए स्टॉक मदे इंवेस्ट करा वह तर तुम्ही विचार करूशकता तुम्हा फाइना पुन्हा बर जातो पुन्हा वार जातो पुन्हा रिट्रेस हो दो ओना फफम अता या लेवल पसंन पुन्हा तो रिट्रेस होने ची शक्यता है अनि चांगल है लेवल ला पुड़ह रिजल्ट मेलना मिय face शक्केता है करन कंपनी बोनस डिकलेर करते डिविडेंट देती है त्या मुले कंपनी पुढे आजुन खूब चांगला परफॉर्म करेल असा अंदाज चांगला चांगला मोठ मोठ इन्वेस्टर चाहे रिशर्च अनलिस्ट चाहे आणि आमाला सुद्धा हिच वाड़ता आशा कुरतो तुम्माला ही इन्पॉर्मेशन वैल्योबल वाटले असेल त्या मुल तुम्ही विडेवला लाइक कराल शेर कराल तुम्चा मत मला कमेंट करून करवाल आणि हो लवकरात लवकर डिमेट अक आउंट ओपन करू शक्ता दन्यवाद श्टे टून एंड श्टे पोजिटिव